हेलो बच्चों, welcome to our Hindi class. हमारे लास्ट पीरियड में हमने हिंदी की अभ्यास पुस्तिका स्टार्ट की है, है ना, जिसमें हमने अभ्यास माला फाइव की पढ़ाई की थी। आज हम एक नई अभ्यास माला की शुरुआत करने जा रहे हैं, जो है अभ्यास माला छः। ओके, सो let's start. अभ्यास माला सिक्स का पहला प्रश्न है, जो पेड़ पौधों पर नहीं उगते उनके नाम नीचे लिखे। जो पेड़ पौधों पर उगते हैं उनमें रंग भरे। यानी यहाँ पे एक पेड़ की पिक्चर दिखाई है और उस पेड़ पर अनेक सारे पिक्चर्स छोटे-छोटे चित्र दिखाए गए हैं। हमें इन चित्रों का निरीक्षण करना है और जो पेड़ पर उगते हैं उनमें हमें क्या करना है, रंग भरना है, और जो नहीं उगते हैं उनके नाम हमें यहाँ पे नीचे दी गई लाइन में लिखना है। ओके, तो यहाँ पे पेड़ पर उगने वाले चित्र है सेब, केला, बैंगन, आम और टमाटर। इन पिक्चरों को हमें क्या करना है, रंग भरना है। और बाकी बचे जैसे गुड़िया, मेंढक, लड़का, चाबी और मगरमच्छ, इनके क्या करने हैं, नाम नीचे लिखने हैं, क्योंकि ये पेड़ पर नहीं उगते है ना। मेंढक तालाब में होता है, चाबी हमारे घर में होती है, करेक्ट। ओके, अब क्वेश्चन नंबर टू, रेखांकित अक्षर पर ई की मात्रा लगाकर शब्दों को दोबारा लिखे। यानी यहाँ पे कुछ शब्द दिए हैं और उसमें से एक शब्द के नीचे क्या की गई है, रेखांकित किया गया है उस शब्द को। अब उस शब्द को हमें क्या करना है, ई की मात्रा लगानी है और उनको दोबारा लिखना है। जैसे यहाँ पे पहला शब्द है शकार, तो श के नीचे अंडरलाइन की गई है। अब हमें इस श को क्या करना है, ई की मात्रा लगानी है, तो वर्ड क्या हो जाएगा, शिकार। अब नेक्स्ट वर्ड है भेड़िया। यहाँ पे अंडरलाइन किसको किया गया है, ड को। अब ड को अगर हम ई की मात्रा लगाएंगे तो वर्ड क्या बनेगा, वेरी गुड, वर्ड बनेगा भेड़िया, है ना। ओके, वैसे ही हरन का बनेगा हिरन। अब कसी का बनेगा किसी, नरीह का बनेगा निरीह, दन का बनेगा दीन, पताजी का बनेगा पिताजी और लखना का बनेगा लिखना। वेरी गुड अब प्रश्न नंबर तीन, रेखांकित अक्षर पर अब दूसरी ई की मात्रा लगानी है और उन्हीं शब्दों को दोबारा से लिखना है, ठीक है? यहाँ पे पहला शब्द है गांध और हमें ध को दूसरी ई की मात्रा लगानी है तो हमारा शब्द बनेगा गांधी। वैसे ही नेक्स्ट वर्ड है पत्न, उसका शब्द बनेगा पत्नी। सह सह का बनेगा सही। इमल का बनेगा इमली। लड़, लड़क का बनेगा लड़की। नद का बनेगा नदी। हिंद का बनेगा हिंदी और सम का बनेगा सीमा। है ना बहुत आसान? ओके, अब प्रश्न नंबर चार है जोड़े मिलाएँ, यानी यहाँ पे हिंदी के नंबर्स दिए हैं और उन्हीं को शब्दों में दिया है, तो हमें क्या करना है? जोड़े बनाने हैं, ठीक है? जैसे नौ, एक, दो, दस, पाँच, तीन, चार, आठ, सात और छः, ठीक है? सो ये आपको नंबर्स पढ़ के उनके नाम के साथ आपको क्या करनी है? जोड़ियाँ मिलानी है। ओके, अब क्वेश्चन नंबर फाइव है विलोम शब्द लिखे। अब जैसे कि आपको पता है विलोम शब्द कौन से होते हैं? जिनका अर्थ विपरीत हो या उल्टा हो, उनको क्या कहते हैं? विलोम शब्द। जैसे हंसना का विलोम शब्द क्या होगा? रोना। जागना का होगा सोना, है ना? अब अधिक का विलोम शब्द होगा कम। अधिक यानी बहुत ज्यादा, तो उसका विलोम आएगा कम। भीतर यानी अंदर, उसका विलोम शब्द आएगा बाहर। वैसे ही धीरे, जल्दी, खरीदना, बेचना, आना, जाना, भारी, हल्का, सच, झूठ और सूखा, सूखा का विलोम शब्द आएगा गीला। अब अगला क्वेश्चन है सही शब्दों को चुनकर वाक्य पूरे करें। यहाँ पे हमें फिल इन द ब्लैंक्स करना है। जैसे 26 जनवरी को बहादुर बच्चों को डैश डैश मिलता है। अब यहाँ पे आपको हेल्प बॉक्स भी दिया गया है और उसमें वर्ड्स दिए गए हैं झंडा, 14 नवंबर, इनाम, गांधी जयंती, पंडित जवाहरलाल नेहरू।
तो पहला आंसर आएगा इनाम। दूसरा है, पंद्रह अगस्त को हमारे देश के प्रधानमंत्री लाल किले पर डैश डैश फहराते हैं। वो क्या फहराते हैं? झंडा। बिल्कुल सही। अगला है, दो अक्टूबर डैश डैश के रूप में मनाया जाता है। अब बताओ हम दो अक्टूबर को क्या मनाते हैं? गांधी जयंती मनाते हैं। अब इस अभ्यास माला का आखिरी प्रश्न है, अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करके लिखे। यानी हमें यहाँ पे शब्द दिए हैं जिनकी मात्राओं में थोड़ी सी गलती है, तो हमें वो क्या करना है? सही करके लिखना है। जैसे पहला वर्ड है दूसरा, दूसरे को पहली ऊ की मात्रा नहीं होती, उसको होती है दूसरे ऊ की मात्रा। नेक्स्ट वर्ड है इसलिए, यहाँ पे ल को पहली ई की मात्रा आएगी, इसलिए। सूर्य, सूर्य को स को दूसरी ऊ की मात्रा। यहाँ पे सौभाग्य को ओ की मात्रा लगाई है और करेक्ट मात्रा कौन सी है? औ की मात्रा। आराम, आराम नहीं होता, आराम। चाहिए, चाहिए के लिए य को ए की मात्रा नहीं आएगी, ए से एड़ी आएगी। नेक्स्ट वर्ड है इनाम, यहाँ पे ई बदल दिया है, ओके। और लास्ट वर्ड है दयालु, यानी ल को पहले ऊ की मात्रा आएगी, ओके। आशा है कि आपको ये अभ्यास माला समझ आई होगी और आपको मज़ा भी आया होगा, है ना। हम मिलेंगे हमारे अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you, bye bye.